हेलो फ्रेंड, आज हम आपको दिखाएंगे HP Smart Tank 516 जो printer है, उस printer में अगर E4 error आ रहा है तो वो प्रॉब्लम आप कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं और इसका क्या इशू है वो पूरा इस video में हम दिखा रहे हैं। तो welcome to my channel The Technical Intro, मैं हूँ Rajkumar. तो पहले देखिए, जब भी मैंने ऑन किया तुरंत ही E4 error display में आ रहा था और ब्लिंक हो रहा था। तो मैंने एक बार शट डाउन किया, फिर ऑन किया, दोबारा देखते हैं कि सेम हो रहा है कि नहीं। देखिए अभी ऑन हो रहा है सिस्टम। ये जो printer है HP Smart Tank 516 printer है, ऑल इन वन printer. तो ये देखिए तुरंत ही E4 error आ रहा है और पेज जो है उसमें एलईडी ग्लो हो रहा है और पिंक कलर का एलईडी बार बार शो हो रहा है। तो बेसिकली E4 error जो इशू है वो डोर सेंसर से आते हैं। तो एक बार चेक करते हैं डोर सेंसर। तो पहले ये देखिए इसमें जो दिखाई दे रहा है कि ये जो डोर सेंसर का जो केबल है ये रेड डैमेज हो चुका है, क्योंकि शायद इसमें रेड डैमेज कर दिया। ये देखिए पूरा उसका दांत का निशान है इसमें, देखिए बहुत सारा जगह इसमें काट दिया। तो इसको दो ऑप्शन हो सकता है कि पहले हम रिपेयर करके चेक करेंगे, सेकंड ऑप्शन और एक है कि इसको पूरा रिप्लेस करना। तो पूरा रिप्लेस करना थोड़ा महंगा होता है, ज़्यादा नहीं है, फिर भी रिपेयर से ज़्यादा होगा। तो हम क्या करेंगे, देखिए इसमें ये जो केबल है, केबल एक जगह बहुत डैमेज हो चुका है। तो अगर इसको कनेक्ट करके हम चेक करेंगे तो शायद हो जाए। तो हम इसके लिए ये जो केबल है, केबल को एक बार रिपेयर करेंगे। और रिपेयर करने के लिए मेरे को एक आयरन चाहिए। ये देखिए, तो पहले क्या करेंगे, ये जो केबल है, केबल को जो जगह पे डैमेज हो चुका है उसका दोनों साइड थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें छील लेंगे कि इसका जो वायर है वो बाहर आ जाए। और हम जब इसको सोल्डरिंग करेंगे वो अच्छी तरह इसमें कनेक्ट हो सके। तो इसके लिए मैंने देखिए इधर एक छुरी का मदद, मदद से इसको क्लीन कर दिया और ये देखिए सोल्डरिंग कर रहे हूँ अभी। और जब सोल्डरिंग आप लोग करेंगे तो बहुत सावधानी से करना होगा, क्योंकि ये प्लास्टिक है और उसके अंदर वायर रहते हैं, वो भी बहुत ही सेंसिटिव है, इसलिए बहुत ही संभाल के, नहीं तो एक वायर दूसरे वायर से कनेक्ट हो जाएगा और जो इशू है इशू सॉल्व नहीं होगा। ऊपर से इसका जो इशू है वो ज़्यादा बड़ा हो सकते हैं, तो बी केयरफुल। तो देखिए ये जो केबल है ये सक्सेसफुली सोल्डरिंग हो चुका है और इसमें जो सोल्डर मैंने किया वो अच्छी तरह दोनों पार्ट को कनेक्ट कर दिया। ये देखिए मैं थोड़ा जूम इन करके दिखाता हूँ। ये देखिए हो चुका है, इसका दोनों साइड ही पूरा कनेक्ट हो चुका है और इधर ज़्यादा डैमेज भी नहीं हुआ जब मैंने इसको सोल्डरिंग किया। तो दोबारा इसको हम इंस्टॉल करके चेक करेंगे। तो देखिए इसको मैंने डाल दिया और स्क्रू से फिर असेंबल करेंगे। अगर ये रिपेयर करके नहीं होगा तो चेंज करना पड़ेगा। तो ये आम मार्केट पे अवेलेबल है, आप एचपी सेंटर से भी परचेस कर सकते हैं या कोई आईटी शॉप से परचेस कर सकते हैं। बेटर है ओरिजिनल यूज़ करना, और नहीं मिले तो कंफर्टेबल भी इसमें लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थोड़ा बेटर क्वालिटी होना चाहिए। अब देखिए जो स्कैनर यूनिट है, स्कैनर यूनिट को हम फिर से असेंबल कर देंगे। हो गया। और अब ऑन करके देखेंगे। मैंने अभी स्क्रू लगाया नहीं है, जस्ट ऑन करके देखेंगे कि सही हो रहा है कि नहीं। पहले जो ऑन करते वक्त E4 Error शो हो रहा था, अभी देखिए डिस्प्ले में ज़ीरो जो ऑप्शन है घूम रहा है। गुड, अभी डबल ज़ीरो आ रहा है और कोई एरर नहीं है। तो देखिए ये पेज जो है ये थोड़ा, ये देखिए और ठीक हो गया। तो फ्रेंड इस तरह ये जो इशू है ये सॉल्व हो चुका है। आप भी अपना प्रिंटर इस तरह का सॉल्व कर सकते हैं, नहीं तो चेंज कर सकते हैं, ज़्यादा प्राइस नहीं है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आज इतना ही, जय हिंद, नमस्कार।